गूगल ने आज अपना डूडल बंगाली कवित्री, कार्यकर्ता और शिक्षाविद कामिनी राय को समर्पित किया है। बारह अक्टूबर अठारह सौ चौंसठ को तत्कालीन बंगाल के बाकेरगंज जिले में जन्मी कामिनी राय की आज एक सौ पचपनवीं जयंती है। कामिनी राय भारत की पहली महिला हैं जिन्होंने British India में स्नातक किया था। वे अपने जीवन में महिला अधिकारों के प्रति समर्पित रहीं। कामिनी एक संभ्रांत बंगाली वैद्य परिवार से थीं। उनके पिता चंडी चरण सेन एक न्यायाधीश और एक लेखक ब्रह्म समाज के प्रमुख सदस्य थे। कामिनी ने अपने पिता के पुस्तकों के संग्रह से बहुत कुछ सीखा और वे पुस्तकालय का बड़े पैमाने पर उपयोग करती थीं। वह एक गणितीय विलक्षण थीं, लेकिन बाद में उनकी रुचि संस्कृत में जाग गई। निशीथ चंद्र सेन उनके बड़े भाई कलकत्ता उच्च न्यायालय में एक प्रसिद्ध बैरिस्टर थे और बाद में कलकत्ता के महापौर बने, जबकि उनकी बहन जैमिनी तत्कालीन नेपाल शाही परिवार की गृह चिकित्सक थीं। उस दौरान कामिनी रॉय ने महिलाओं के अधिकारों और उनकी पढ़ाई की वकालत की। कामिनी रॉय को बचपन में गणित में रुचि थी, लेकिन आगे की पढ़ाई उन्होंने संस्कृत में की। कोलकाता के बेथून कॉलेज से उन्होंने अठारह सौ छियासी में बी ए ऑनर्स किया और फिर वहीं पढ़ाने लगी। अठारह सौ चौरानवे में उन्होंने केदारनाथ रॉय से शादी की। कॉलेज में ही उनकी एक और स्टूडेंट अबला बोस से मुलाकात हुई थी। अबला महिला शिक्षा और विधवाओं के लिए काम करने में रुचि लेती थीं। उनसे प्रभावित होकर कामिनी रॉय ने भी अपनी जिंदगी को महिलाओं के अधिकारों के लिए समर्पित करने का फैसला किया। कामिनी रॉय ने अन्य लेखकों और कवियों को रास्ते से हटकर प्रोत्साहित किया। उन्नीस सौ इक्कीस में वो कुमुदिनी मित्र और बेंगिया नारी समाज की मृणालिनी सेन के साथ महिलाओं के मताधिकार के लिए लड़ने वाली नेताओं में से एक थीं। उन्नीस सौ पच्चीस में महिलाओं को सीमित मताधिकार दिया गया और उन्नीस सौ छब्बीस में पहली बार बंगाली महिलाओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। वो महिला श्रम जांच आयोग की सदस्य थीं। उन्नीस सौ तेईस में उन्होंने बारीसाल का दौरा किया और सूफिया कमाल, जो कि एक युवा लड़की को लेखन जारी रखने के लिए प्रोत्साहित किया। वह उन्नीस सौ तीस में बांग्ला साहित्य सम्मेलन की अध्यक्ष बनी और उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस में बंगीय साहित्य परिषद की उपाध्यक्ष थीं। वह कवि रविन्द्रनाथ टैगोर और संस्कृत साहित्य से प्रभावित थीं। कलकत्ता विश्वविद्यालय द्वारा उन्हें जगतारिणी स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया। अपने बाद के जीवन में वो कुछ वर्षों तक हजारीबाग में रहीं। उस छोटे से शहर में वो अक्सर महेश चंद्र घोष और धीरेन्द्र नाथ चौधरी जैसे विद्वानों के साथ साहित्य और अन्य विषयों पर चर्चा करती थीं। सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ तैंतीस को उनका निधन हो गया। Amar Ujala dot com.
Amar Ujala group का media school the Aarohan media school यानी टैम्स दे रहा है सुनहरा मौका।
एक साल के डिजिटल कोर्स में सीखें पत्रकारिता। कोर्स में सफल हुए छात्रों को मिलेगा प्लेसमेंट।